आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello student, इस क्वेश्चन में कह रहा है कि एक बॉल जो है हम ड्रॉप कर रहे हैं वर्टिकली हाइट, जो कि डी हाइट है, वहाँ से हम एक बॉल ड्रॉप किए और ना वहाँ पे क्या हुआ कि ड्रॉप किया, वो नीचे गया और नीचे से बाउंस बैक होता है और बाउंस बैक होकर के फिर वो ना हाइट डी अपॉन टू तक आ जाता है, ठीक है। तो इसमें हमको कह रहा है कि वेलोसिटी और जो है ना वेलोसिटी we और ना और हाइट एच के बीच में हमको ग्राफ बनाना है, ठीक है। तो चलिए हम बनाते हैं। और यहाँ बोल रहा है कि नेगलेक्ट करने के लिए एयर रेसिस्टेंस ये सब चीज़ से होता है नेगलेक्ट करने के लिए, ठीक है। हमको क्वेश्चन में क्या बोला हुआ है कि सिंपल सा बोला हुआ है कि मान लेते हैं कि यहाँ से ये हाइट एच है, यहाँ से कोई बॉल को जो है ना हम ड्रॉप कर रहे हैं, ठीक है। पहले क्या होगा, पहले तो वेलोसिटी जीरो होगा और यहाँ आएगा वेलोसिटी के पास, ये बॉल के पास कुछ वेलोसिटी होगा, ठीक है। वेलोसिटी हमको पता नहीं है तो अभी हम छोड़ देते हैं, कुछ वेलोसिटी होगा। फिर क्या होगा कि बाउंस बैक होता है और बाउंस बैक हो करके बॉल में क्या होता है कि वेलोसिटी कुछ आ जाता है ऊपर की ओर, ठीक है। ये भी वेलोसिटी पता नहीं है, इसको भी हम छोड़ देते हैं, अभी नहीं लिखते हैं, ठीक है। कितना होता है पता नहीं। अभी क्या होता है कि ना ये ना एच अपॉन टू हाइट तक ये जंप करता है, ठीक है। मतलब कि मान लेते हैं कि यहाँ पे एच अपॉन टू है, ये हाइट तक जो है ना ये बॉल ना जंप कर जाता है, मतलब यहाँ से यहाँ तक जंप करके आ जाता है, ठीक है। और फिर यहाँ पे क्या होता है कि यहाँ पे जीरो हो जाता है, इसका वेलोसिटी यहाँ पे फाइनल जीरो हो जाता है। तो चलिए हम सबसे पहले तो यहाँ से यहाँ तक का कितना है, डी है, और यहाँ से यहाँ तक का कितना है, डी अपॉन टू दिया हुआ है, ठीक है। तो चलिए हम पहले फाइंड करते हैं, ठीक है, कि यहाँ से अगर यहाँ तक आने में वेलोसिटी यहाँ कितना हो जाएगा। तो लॉज ऑफ अगर मोशन लगाएं तो v square equal to U square plus two A S के फार्मूला से हम निकाल सकते हैं, ठीक है। इनिशियल वेलोसिटी क्या था यहाँ पे, जीरो था, तो v equal to under root of under root of two into acceleration g into d, v equal to under root two G D बोल सकते हैं, जी डी का इसका भी रूट हो जाएगा, root two under root G T G D, ठीक है। ये इतना वेलोसिटी हो जाएगा। तो हम यहाँ पे इसका वेलोसिटी लिख लेते हैं, इसको हम मिटाते हैं और यहाँ पे लिख लेते हैं वेलोसिटी, कितना वेलोसिटी से यहाँ आ रहा होगा, बढ़ते बढ़ते हो गया होगा under root two under root G D. और अगर हम इस केस की बात करें तो ये जो है उछला और ना फिर वापस टी अपॉन टू हाइट तक गया, ठीक है। यानी कि यहाँ कितना वेलोसिटी हो गया, हम इसको ब्लैक पेन से निकालते हैं, यानी कि v square equal to U square plus two A S, ठीक है। फाइनल वेलोसिटी यहाँ पे जीरो चल जाता है तो जीरो कर देते हैं, U square equal to minus two A S, ठीक है, तो यहाँ से u square equal to minus two into acceleration किस डायरेक्शन में, माइनस की डायरेक्शन में है, तो minus minus plus g into d upon two, two two यहाँ कैंसिल होता है और u का वैल्यू हमारे पास आता है जी डी का रूट, यानी कि रूट जी इंटू डी, यानी कि ये जो वेलोसिटी होता है इसका रूट टू टाइम्स हो जाता है। ठीक है, सबसे पहली बात की यहाँ पे जो है ना ग्राफ में हमको उतना दिखना भी नहीं था, ग्राफ में हम डायरेक्ट आंसर कर सकते थे ए, ठीक है, ग्राफ से हम देख कर डायरेक्ट हम आंसर कर सकते थे, लेकिन हम आपको समझाने के लिए हम इतना कुछ कर रहे हैं। ये कैसे कर सकते थे ए, क्योंकि देखिए पहले अगर वेलोसिटी अगर नीचे की डायरेक्शन में आ रही है, ठीक है, नीचे की डायरेक्शन में आ रही है, तो देखिए यहाँ पे कि अगर नीचे आ रही है तो वेलोसिटी पहले तो निगेटिव में था, वेलोसिटी एक निगेटिव में था, और फिर वेलोसिटी ऊपर की ओर जा रही है, यानी कि वेलोसिटी पॉजिटिव में आ गया, यानी कि एक तो वेलोसिटी का देखिए वेलोसिटी और जो भी h के बीच में ग्राफ है, एक पॉजिटिव एक निगेटिव इसमें है, यानी कि ये तो खत्म ही हुआ, दोनों पॉजिटिव में, इसमें भी दोनों निगेटिव में, दोनों तो खत्म हो गया, यानी कि ये होता और ये होता। और यहाँ देखिए अंडर रूट में g है, यानी कि वेलोसिटी जो है proportional to under root d के है, ठीक है, ऐसे यहाँ पे आता है, यानी कि ये तो होता नहीं, ये स्ट्रेट लाइन है, यानी कि ऑप्शन यही हो सकता था। ठीक है, ये ऐसे भी हम फाइंड कर सकते थे, लेकिन यहाँ पे देख लीजिए कि आप लोग ना कि ये जो है वेलोसिटी है यहाँ पे u equal to under root g t है, और ये वेलोसिटी यहाँ पे जो टकराती है under root two under root g d, यानी कि ये होगा। देखिए पहले जो है यहाँ पे डी हाइट से हम गिराएं, डी हाइट से गिराएं, पहले तो निगेटिव डायरेक्शन में जा रहा था, पहले देखिए वेलोसिटी यहाँ पे जीरो था, कुछ हाइट था जीरो था, और फिर जाते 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 कुछ वेलोसिटी आ गया, और फिर ये देखिए वेलोसिटी यहाँ पे कम दिखाई दे रहा है, ये वेलोसिटी कम है और ये वेलोसिटी ज़्यादा है, यानी कि ये वेलोसिटी ज़्यादा था, रूट टू जी डी था, और ये वेलोसिटी कम था under root G D. So answer हमारा होगा ए।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।